वंदे मातरम साथियों, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। इन शब्दों को सुनते ही आज़ादी के महानायक वीर सुभाष चंद्र बोस का नाम हम सबके जुबा पर आ जाता है। उस राष्ट्रवादी क्रांतिकारी को हम सब और पूरा विश्व नेताजी के नाम से भी पुकारता है। 23 जनवरी अठारह में जन्मे सुभाष चंद्र बोस शुरू से ही पढ़ाई में अव्वल थे। इसीलिए स्कूलिंग पूरी होते ही कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में उनका एडमिशन हुआ। लेकिन उनका मन हमेशा देश की स्वतंत्रता के लिए ही लगा रहता था और उनकी उन्हीं उग्र राष्ट्रवादी गतिविधियों के कारण उन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया। परंतु चूँकि वह पढ़ाई में अच्छे थे, इंग्लैंड के कैम्ब्रिज कॉलेज से उन्होंने इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की और वहीं पर सिविल सर्विसेज़ का एग्ज़ाम क्वालिफाई करके फोर्थ रैंक भी पाया। वे चाहते तो आराम से अपना सारा जीवन उस शाही नौकरी में निकाल सकते थे, लेकिन उनके मन में अपने देश को आज़ाद कराने के लिए जो विचार थे, उनको लेकर वे भारत वापस आ गए उस नौकरी को ठुकरा कर। स्वामी विवेकानंद, योगी अरविंद और भगवत गीता से प्रेरणा लेकर सुभाष चंद्र बोस जी ने साधना, संघर्ष और बलिदान का जीवन अपनाया। उनके जीवन की बहुत सारी ऐसी आश्चर्यजनक घटनाएँ हैं, जिन्हें देखकर यह लगता है कि यदि कोई व्यक्ति ठान ले कि उसने सही लक्ष्य चुन लिया है और उसे उसी पर चलना है तो बहुत सी विपरीत परिस्थितियाँ उसे धीमा तो कर सकती हैं, लेकिन अपने लक्ष्य की प्राप्ति तक पहुँचने के लिए उसे रोक नहीं सकती। उस समय जब देश में भी यात्रा करना बहुत सुगम नहीं था, ऐसे में Neta Ji Subhash Chandra Bose एकमात्र ऐसे नेता थे जिन्होंने विदेश जाकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम को नए आयाम दिए और वहाँ रह रहे भारतीयों के मन में एक नई चेतना जगी। हम सब जानते हैं कि उन्होंने आईएनए यानी इंडियन नेशनल आर्मी या आज़ाद हिंद फौज का गठन भी किया। पर आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि भारत जो ब्रिटिश शासित देश था, उसमें ही एक पैरेलल आज़ाद हिंद सरकार का भी नेताजी ने गठन किया, जिसका अपना एक मंत्रिमंडल था। यही नहीं, बहुत सारे ऐसे देश जैसे Germany, Japan, Italy, Philippines, Korea और चीन जो ताकतवर देश थे, उन्होंने आज़ाद हिंद सरकार को मान्यता भी दी।
और साथ ही जर्मनी में आज़ाद हिंद रेडियो स्टेशन की भी स्थापना की गई, जहाँ से नेताजी अपना भाषण लाखों लाखों देशवासियों तक पहुंचाते थे। 1944 में बर्मा पहुंचकर नेताजी ने अपनी ताकत और फौज को नए आयाम दिए। उनका सबसे प्रचलित नारा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। उसने पूरे विश्व में लोगों में ये जोश भर दिया कि जो भारतीय अपने स्वतंत्रता के संग्राम में सम्मिलित होना चाहते थे, उन्होंने दूर दूर से अपने आप को इस विषय के लिए आगे बढ़ाया। और आज भी यदि कहीं देश की गौरव गाथा या देशभक्ति की कोई बात आती है या फिर सेना में अभिवादन की बात आती है तो सबके मुँह से निकलता है जय हिंद। और आप जानते हैं, ये जय हिंद का नारा भी Neta Ji Subhash Chandra Bose ने ही दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान नेताजी ने सोवियत संघ, जापान और जर्मनी की यात्रा कर उनसे ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध उनका सहयोग मांगा। ये नेताजी का ही पराक्रम था कि जो भारतीय सेना आज ब्रिटिश सरकार की तरफ़ से द्वितीय युद्ध में लड़ रही थी, वही सेना विश्व युद्ध में ही ब्रिटिश सरकार के खिलाफ हो गई। यानी जिस सेना के बल पर ब्रिटिश सरकार राज कर रही थी, वही सेना आज उनके खिलाफ लड़ रही। नेताजी का मानना था कि जो अपनी ताकत पर भरोसा रखते हैं, वही आगे बढ़ते हैं। और यदि किन्हीं परिस्थितियों में झुकना भी पड़े तो वीरों की तरह झुको। कभी भी किसी असहाय पर जुल्म ना होने दो और जुल्म सहना भी अपराध है और गलत के साथ समझौता करना भी बहुत बड़ा अपराध है। अपने संकल्पों को सिद्धि तक ले जाने के लिए उनमें एक अद्वितीय क्षमता थी। इसी कारण उनके जन्मदिन को हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। उसी जन्म दिवस पर हम नेताजी को बहुत बहुत श्रद्धांजलि देते हैं और नमन करते हैं। जय हिंद, जय भारत।